नमस्कार मित्रों, इस वीडियो के माध्यम से हम NAFED के बिहाफ पे एमएसटीसी द्वारा कराई जा रही कमोडिटी ई ऑक्शंस के बारे में समझेंगे। सबसे पहले, जैसा कि एमएसटीसी द्वारा आप सभी को एक मेल भेजा गया है, जिसमें हमारा कंपनी प्रोफाइल, बायर रजिस्ट्रेशन करने की विधि एवं मार्जिन मनी, जिसे प्रीपेड ईएमडी भी कहा जाता है, को जमा कराने की विधि दी गई है। इसके अतिरिक्त इसमें आपको हमारे सभी ऑथोराइज्ड रिप्रेजेंटेटिव के नाम एवं उनके ईमेल आईडी भी दिए गए हैं, जिसके द्वारा आप उनसे संपर्क कर सकते हैं। <clears throat> इसके अतिरिक्त यहाँ पे आपको एक लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स दिया गया है, जिसकी स्कैंड एवं सेल्फ अटेस्टेड कॉपी आपको बाय मेल ऊपर दी गई ईमेल आईडीज पे भेजनी है। तथा हमने अंत में एक लिंक दिया है जिसमें सभी कमोडिटीज के कॉन्ट्रैक्ट नोट कॉन्ट्रैक्ट नोट जिसमें सभी ऑक्शनों के नियम एवं शर्तें रहती हैं, वो यहाँ पे हमने संलग्न किया है, ताकि इस पे क्लिक करके आप किसी भी कमोडिटी का कॉन्ट्रैक्ट नोट एक्सेस कर सकते हैं। जैसे कि इस वेब पेज पे अगर आप देखेंगे तो मस्टर्ड सीड, सरसों, मूंगफली, चना, मूंग, उड़द, इस प्रकार सभी कमोडिटीज के कॉन्ट्रैक्ट नोट दिए गए हैं। अगर आप किसी एक कॉन्ट्रैक्ट नोट को खोलेंगे तो इसमें आप देख पाएंगे कि इसमें ऑक्शन का समय, ऑक्शन की नियम एवं शर्तें, पेमेंट जमा करने की तिथि एवं तरीका तथा ऑक्शन का पूरा जो प्रोसेस है वो यहाँ पे समझाया गया है। अतः आप सभी से अनुरोध है कि कृपया किसी भी ऑक्शन में पार्टिसिपेट करने से पहले कॉन्ट्रैक्ट नोट को भली-भांति पढ़ लें। इसके पश्चात आपको रजिस्ट्रेशन के लिए सबसे पहले हमारी वेबसाइट www.mstcecommerce.com को एक्सेस करना होगा। आप सभी से अनुरोध है कि कृपया इसे इंटरनेट एक्सप्लोरर में ही यूज करें। तो हम अपनी वेबसाइट खोलेंगे www.mstcecommerce.com। इसको खोलने के बाद सबसे पहले आप इस वेबसाइट को कंपैटिबिलिटी व्यू में ब्राउजर सेटिंग्स में जाएं एवं कंपैटिबिलिटी व्यू में इस वेबसाइट को ऐड कर लें। इसे ऐड करने के पश्चात आप देख पाएंगे कि वेबसाइट पे हमारे द्वारा दी गई की, की जाने वाली सारी गतिविधियों की जानकारी दी गई है। आपको इसमें से ई रकम, जो कि ई राष्ट्रीय किसान एग्री मंडी पे क्लिक करना है और वहां जाके खुद को एज अ बायर आपको रजिस्टर करना है। यहाँ पे दो ऑप्शन है, register as bidder and register as seller. तो आपको रजिस्टर एज बिडर करना है। तो आपके सामने एक ऑनलाइन फॉर्म खुलेगा। इस ऑनलाइन फॉर्म में आपको अपना बिडर टाइप, कंपनी टाइप जैसे individual, proprietorship, private limited, public limited, जो भी आपका कंपनी टाइप है वो डालना है। कंपनी का नाम, कॉन्टैक्ट पर्सन का नाम, आपका पता, सिटी, स्टेट एवं ईमेल आईडी एवं मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे भरना होगा। इसके इसके पश्चात कुछ केवाईसी डिटेल्स जैसे पैन नंबर, जीएसटी नंबर अतिरिक्त इत्यादि जानकारी आपको इसमें भरनी होगी और अपना एक यूजर आईडी और पासवर्ड आपको यहाँ पे बनाना होगा। ये सारी जानकारी भरने के बाद आपको इस फॉर्म को सबमिट कर देना है। इस फॉर्म को सबमिट करने के बाद आपको एक ईमेल प्राप्त होगा जो कि कुछ इस प्रकार दिखाई देगा।
यहाँ पे आपके द्वारा दी गई सारी जानकारी आप एक बार वेरीफाई कर सकते हैं और यहाँ पे भी अंत में आपको लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स जो कि हमने पहले आपको प्रोवाइड की हुई है यहाँ पे दिखाई जाएगी। आपसे अनुरोध है कि इन सभी डॉक्यूमेंट्स का स्कैंड और स्टैम्प्ड कॉपी आप हम लोगों को इन दी गई ईमेल आईडीज पे भेज दें। यह प्रक्रिया होने के बाद आपको आपका एक से दो दिन के अंदर आपका जो बाय रजिस्ट्रेशन है वो एक्टिवेट कर दिया जाएगा। किसी भी किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए आप हमारी pan India helpline zero double three double two nine zero one double zero four से संपर्क कर सकते हैं। आशा है कि इस वीडियो के माध्यम से आपको बायो रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया को समझने में आसानी हुई होगी। अगली कुछ वीडियोस में हम लोग मार्जिन मनी मतलब प्रीबिड ईएमडी जमा करने का की विधि तथा बिडिंग में भाग लेने की विधि को कवर करेंगे। धन्यवाद।